इटली के फेमस पेंटर जियोनी ब्रागलीन ने एक पेंटिंग बनाई जो देखते ही देखते इतनी मसहूर हो गए कि इस पेंटिंग के 50,000 कॉपी बनाई गई और उन कॉपी को लोग अपने घरों में लगाने लगें इस पेंटिंग का नाम था दिक्राइम भुआ है लेकिन इसके बाद जो हुआ उसके बारे में लोग सपने में भी नहीं सोच सकते थे जिन लोगों ने भी इस पेंटिंग को खरीद कर अपने घरों में लगाया उनकी जिन्दगी तबाह हो गई एक फायर फाइटर ने यहां तक बताया कि वो तकरीबन 15 घरों में आग लगने के बा महादी क्राइम वाय पेंटिंग मिला करती उसका कहना था कि घर का सारा समान जल चुकात होता था मगर यह पेंटिंग हर हाल में सही सलामत मिला करती उसके बाद से लोग इस पेंटिंग को सरापित मानने लगे और लोगों ने इस पेंटिंग को अपने घरों में रखना चुके थे कि हादसे की वज़ा यही सरापित पेंटिंग है। उसके बाद लोगों ने होलोवेन फेस्टिवल के एक साम पेंटिंग की सारी कोपी को इकठा किया और उन्हें जला दिया। इसके बाद से इस पेंटिंग की वज़ा से होने वाले हादसे में अस्चरे जनक रूप से गिरावट आ गई सन 1947 को जून के महीने में मलाक्का की खारी से वया पारिक मार्ग से कई जहाज गुजर रहे थे तभी एक एस संदेश पहुचा की जहाज के सभी कुरू सदस्यों की मौत हो चुकी है जब जहाज के सिगनल का सोर्स पहचानते हुए कुरू जहाज की तरफ मर्चेंट सिप दसिल्वर एस्टार पहुची तो नजारा हैरान करने वाला था कुरू जहाज के सभी सदस्यों की मौत हो चुकी थी और सभी के सो जहाज पर इधर उधर बिखरे परे थे वो दिरे सी इतना भयानक था की समझ नहीं आ रहा था की हुआ क्या है इनसानों के साथ साथ उस जहाज पर सफर कर रहे कुद्टों की भी मौत हो गई थी हैरान करने वाली बात यह है कि किसी के भी सरीर पर कोई चोट के निसान नहीं मिले यही कारण है कि उनकी मौत का कारण आज भी एक रहस बना है नमबर थ्री पंद्रो सो अठारा में गर्मियों के दिन में स्टार बर्ग सहर में एक महिला ने सरक पर अचानक से नाचना सुरू कर दिया दिन से रात हो जाती और रात से दिन पर उसका नाचना बंद नहीं होता एक सब्ताह के अंदर 34 अन्य महिलाओं ने भी उनके साथ नाचना सुरू कर दिया उन्हें देखकर ऐसा लगता था जैसे कि उन्हें अंदर किसी आत्मा का वास हो गया क्योंकि नाचने की ना तो कोई वजह थी और ना ही कोई खास मौका एक माह के अंदर नाचने वाली महिलाओं की संख्या 400 पहुँच गई महिलाओं की हालत खराब होने लगी यहां तक कि कई महिलाओं की मो नाचनते नाचनते मोत हो गई इस घटना के पीछे कई वजह बताई गई जैसे कि जहर समुहिक मानसिक बिमारी इस घटना की भी करने के लिए कई तरीके भी आजमाए गए लेकिन इस एतिहासिक घटना का आई तक संतु जनक जबाब नहीं मिल सका चिली में घोष टाउन नाम से एक मसहूर जगह है जहां एक 6 इंच का नरकंकाल पाया गया था इस नरकंकाल के दात पत्थर जैसे मजबूत थे बहुत रिसर्च करने के बाद यह माना गया कि यह मानवी एक इंसान का कंकाल है लेकिन हैरान करने वाली बात यह है कि इतने छोटे इंसान के दात कैसे हो सकते हैं इसी वज़ा से आज भी यह रहस उल्जा हुआ